हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने जा रहे हूं न्यूड डिजाइंट डूर्मेट जिससे बनाने के लिए मैंने दो कलर की बूल ली है और टेन नंबर सलाई ली है तो देखिए सबसे पहले मैं इसमें फंदे डालूंगे तो देखिए फंदे मैं सिंफल डाल रही हूं जो बिगनर्स भी डाल सकते हैं इस तरह से यह देखिए यहाँ से किया एक इस तरह si यहाँ पे आप नॉट भी लगा के इसको डाल सकते है फंदे और फंदे यहां पे थोड़े से लूज होने चाहिए ज़्यादा खिचे हुए नहीं होने चाहिए इस तरह से मैं यहां पे 32 फंदे ले लेती हूँ यह देखिए यहां पे मैंने 32 फंदे डाल लिये हैं 32 फंदे आप देखिए यहाँ पे मैं फर्स्ट रो से ही डिजाइने स्टार्ट करूँगी इसमें तो देखिए पहले मैं 16 फंदे सिंपल वोनूँगी एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, 16 यह देखिए यहाँ पे मैंने 16 फंदे रेड से बुन लिए और यहाँ पे मैं यह देखिए 16 फंदे जो हैं इनमें में बाइट कलर लगाऊंगी आपको इसी तरीके से बनाना है जितना बड़ा आप डोर्मेट बनाएंगे हाफ आफ फंदे कर लेंगे यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे चाओदा फंदे बाइट बुने, दो रेड बिना बुने छोड़ दिये और बूल को इधर किया, सलाई को यहाई से पलट लिया यहाँ से देखिए, अब मैं चाओदा फंदे बाइट से बुनूँगी, इस रो में जो जैसा है कलर उसको मैं वैसे ही बुनते जाओंगी, लाश्ट तक यह देखिए, यहाँ पर आपको यह बूल क्रोस करानी है, इस तरह से देखिए, इसके उपर से ऐसे, इसको थोड़ा सा खीच के आगे लाएंगे, ताकि यहाँ पर कोई गैफिंग ना रहा है, होल ना हो, इस तरह से, आप देखिए, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंद्रे, सोले, यह देखिए, यह रो पूरी कम्प्लीट हो गई, आप देखिए आँसे, फिर से पलट लिया मैंने, और उल्टे साइड से, आप देखिए, उल्टे तरफ से इस फंदे को मैं उतार लूँगी, ऐसे, बिना बुने, ताकि यहां पे चैन आ जाए, आप ऐसे भी बना सकते हैं, बूल को इदर किया, और देखिए यहां से, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, चाओदे फंदे बुने, और दो, मैंने यह बाइट बना लिए, रेड वाले, ऐसे, उसके बाद देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, इस रो में मैंने बारा फंदे बाइट बुने, और बूल को इदर किया, सलाई को पलट लिया, यहां पे जो जैसा कलर है, उसको मैं बैसे ही बनाऊंगे इसको, रेड है उसको रेड, बाइट है उसको बाइट, यह देखिए, पूर ऐसी तरह से रो कम्प्लीट करते जाएंगे, यहां तक हो गया आप देखिए इसको हम किरोज कराएंगे यह देखिए इसको ऐसे इसको ऐसे थोड़ा सा खीचेंगे यहां पर इसको आगे लाएंगे और यहां से यह रेड फंदे हम बनाके कम्प्रीट कर लेते हैं आप देखिए यहां से फिर से मैं एक फंदा उतार लूँगी और भूल को ऐसे अपने तरफ कर लूँगी आप यहां से यह दो तीन चार पाच छे प्रणटे 5 सात आठ नवब कीछ सवक्राइब देखिए बारा फंदे मैंने इस रो में पुने और दो फंदे यहां से मैं रेड वाले बाईट से बुरूँगी यह देखिए अब देखिए जो पिछली बार मेने फंदे बुने थे उनको में रेड बुनूँगी अब जो अब ये बाइट वाले मैंने रेड कर लिए और इन 16 फंदों में अभी हम कुछ नहीं करेंगे इनको हम ऐसे ही बनेंगे सिर्फ दो फंदे छोड़ते आएंगे प्लाश्ट में ये देखिए दो फंदे फिर से चोड़ दिये यहीं से बुल को इधर किया सलाई को पलट लिया दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ये देखिए इसको हम किरोज करा देंगे ऐसे इसको आगे लाएंगे दो फंदे रेड यहां पर और देखिए इसको फिर से इधर करेंगे इसको बैट को आगे लाएंगे और दो बैट अब यहां पर इसको पीछे किया इसको आगे लाई और यह वाले फंदे जो हैं इनको हम पूरा रेड बनाते हुए कंप्रीट करेंगे इस रो में जो जैसा कलर है उसको बैसे ही बुनते जाना है सीधी रो में कुछ नहीं कनना है ये दिखे आप इसको हमने पलट लिया इस फंदे को उतार लिया बूल को अपने तरब किया ये दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस ये देखे, अब मैंने यहाँ पर दस फंदे रेड बुने और देखे, इसको हम ऐसे कर देंगे यहाँ से देखे, ये भी क्रोस हो गया और ये दो फंदे में रेड वाले बाइट बना लूँगे आप देखिए यहां से जो bite वाले हैं इनको हम red बुनेंगे ऐसे एक दो और ये दो है red इनको हम bite बुनेंगे यहां पर design ऐसे ही रहेगी और ये वाले फंदे एक दो तेन चार पाँच छे साथ आठ आठ फंदे यह मैंने bite बुनें आप देखिए इस तरह से यह design इधर आएगी और यहां से हम फिर से pallet लेंगे और यहां पर जो जैसा है उसको हम बैषिए ही बनाते जाएंगे आप देखिए यहां से एक फंदा फिर से उतारूंगी बूल को अपने तरफ और देखिए यहां से दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ यह देखिए आठ फंदे बुने और दो यह रेड वाले बाइट बना लेगे ऐसे उसके बाद देखिए जो बाइट के हैं उनको हम रेड बुनेंगे और जो रेड हैं उनको बाइट और दो फंदे यहां पे बाइट वाले रेड ऐसे यह देखिए इस तरह से आप देखिए यहां से एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, छे फंदे मैंने ऐसे बना लिए और यही से पलट लिया आप देखिए इनको हम यहां पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बनाते हुए जाएंगे यह देखिए इस तरह से मैंने यह रो यहां से कंप्लीट कर ली आप देखिए इसी तरीके से हम दो, दो, फंदे बाइट के करते जाएंगे और इस साइट दो, दो, फंदे छोड़ते जाएंगे तो लाश्ट तक हम यह बाइट कर लेते हैं और यहां पूरे में यह 16 फंदे दो बाइट और दो रेड आ जाएंगे तो मैं बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ आपको ये देखिए इस तरह से मैंने यहां तक इसको बाइट कर लिया और देखिए यहां पे इस तरह से दो बाइट दो रेड दो बाइट दो रेड इस तरह से फंदे यहां पे आ गए हैं और यहां पे यह 16 फंदे यहां तक मैंने छोड़ दिये हैं आप देखिए इस तरह की हम रो डालेंगे सेंटर में तो यहां से हम red color लगाएंगे और सारे फंदे red से ही बना लेंगे दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंद्रे, सोले यह देखिए और यहां पे थोड़ा सा gaping हो रही है तो हम यहां से ऐसे फंदा white का उठा लेंगे, इस तरह एसे यह देखिए और इसके साथ ऐसे बना देंगे यह देखिए तीन, यहां के यह 16 फंदे ऐसे ही बन लेंगे चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, सोले यह देखिए, टोटल 16 फंदे मैंने यह इधर के भी बुन लिए और यह इधर के तो इस रो में मेरे पास 32 फंदे रेड फिर से हो गए आप देखिए यहां से हम पूरी रो, इस फंदे को हम उतारेंगे ताकि यहां पर होल छोटा रहे, तो देखिए, इसको हम ऐसे उल्टा बनाते हुए लाश तक बुनते जाएंगे ऐसे पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे तो हम इसको कर लेते हैं, यह देखिए इस तरह से यह रो कम्प्लीट कर ली और हाप कर ली बनके कम्प्लीट हो गई अब देखिए हम इस साइड से इधर को फंदे ले जा रहे थे बाइट वाले अब मैं इस साइड को इधर को ले जाओंगे तो देखिए यहां से मैं यह रिखिए यहां पर दो फंदे यह बाइट है तो दो फंदे मैं यहां पर बाइट बुनोंगे ऐसे इस तरह से और देखिए दो रेड यहां से एक दो और दो बाइट ऐसे और दो रेड, दो बाइट, दो रेड, यह मुझे 16 फंदों तक बनाना है, ऐसे, यह दिखें यहां पर, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, दोने 16, यह 16 फंदों तक मैंने यह दिजाइन डाल ली यहां से, आप देखें यहां से हम बाइट कलर से बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारे, बारे, तेरे, चौदे, चौदा फंदे मैंने बुने, दो बिना बुने छोड़ दिये, सलाई को यहां से पलट लिया, और यहां से उल्टा बनाते हुए, पूरा लाश्ट तक कम्प्लीट कर लेंगे, यह 14 फंदे ऐसे ही बुन लेंगे, बाइट हैं जो, यह देखें, आप देखें, इसको हम कराएंगे, इसको आगे लाएंगे, दो फंदे, यह रेड, और देखें, दो बाइट, बापस दो रेड और दो बाइट, दो रेड बुनते जाएंगे, जो जैसा है, वैसे ही बनाते जाएंगे, यह देखें, आप देखें, यहां से, आप यह दो फंदे में रेड बनूँगी, यह देखें, और यह दो बाइट, फिर देखें, दो रेड और दो बाइट, दो रेड, दो बाइट, यह देखें, यहां तक, यह सोला फंदों तक, उसके बाद हम यहां पे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, बारा फंदे बुने, दो बिना बुने छोड़ दिये, और बूल को इधर किया, सलाई को पलट लिया, यहां पे देखें, जो जैसा है, उसको हम यहां तक बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं, यह द देखिए, अभी यहां पे दो फंदे हैं, आप चार फंदे रेड हो जाएंगे, तो देखें, एक उतारा ये, और बूल को अपने तरफ किया, यह देखें, दो गए, और दो बाइट रेड कर लिये, अब देखें, यहां पे यह दो दो फंदे रेड बढ़ते जाएंगे, ज यहां तक, बापस, यह देखे, उसके बाद देखे, यहां से हम बाइट कलर लगाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, तसफंदे बुने, दो बिना बुने, छोड़ दिये, बुल को यहां से, ऐसे किया, और सलाई को पलट लिया, यहां से जो जैसा है, उसको हम बैसे ही बुनते जाएंगे, इसको देखिए क्रोस कराएंगे ऐसे इसको आगे लाएंगे ये दो रेड और देखिए इसको फिर से इधर किया दो बैट दो रेड दो बैट बनाते जाएंगे और देखिए, लाश्ट में चार रेड आएंगे ये देखिए, लाश्ट के चार जे रेड हैं एक, दो, तीन चार आप देखिए, इस रो में पलट लेंगे इसको और ये यहां पे 6 हो जाएंगे, रेड, दो, दो करके ये बढ़ते जाएंगे अब ऐसे ये देखिए, ये दो फंदे फिर से बाइट वाले हमने रेड कर लिए ऐसे, आप देखिए इसी तरीके से, यहां पे हम 16 फंदे रेड कर लेंगे और ये इस तरह से डिजाइन बनाते जाएंगे, इधर दो, दो फंदे छोड़ते जाएंगे तो हम बना लेते हैं फिर आपको दिखाते ये देखिए इस तरह से यहां पे मैंने 16 फंदे ये रेड कर लिए हैं और देखिए यहां पे 16 ही फंदे मैंने यह छोड़ दिये हैं इस तरह से देखिए यह कली पूरी कम्प्लीट हो गई आप देखिए यहां से हम पूरी रो इसी रेड गलर से बनाएंगे सारे फंदे हम रेड से ही बुन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, सोले यह देखिए इस तरह से यहां तक मैंने यह बना लिया और यहीं से अभी पलट लेंगे यह स्रिफ सोला फंदे मैंने बुनके यहां से पलट लिया अगली रो में पूरी रो बुनते जाएंगे लाश्ट तक इस तरह से आप एक रो कर लेंगे तो यह यहां पर जोल नहीं आएगी अगर आप साड़ी से बना रहे हैं तो यहीं से आप दो दो फंदे करके इन सभी फंदों को छोड़ दीजिए उसके बाद बनाईए तो यहां पर कोई जोल नहीं आएगी ये देखिए इस तरह से यहां तक बना लिया देखिए दो फंदे ये थे इनको भी मैंने कर लिया और यहां तक बना लिया अब अगली रोज हो है ये वाली इसमें हम सारे फंदे बनेंगे 16 फंदे ये रेड वाले रेड और बाइट वाले भी रेड बना देंगे यहाँ पर गैपिंग लगया अगर आपको तो आप यहाँ से फंदा उठाके इस फंदे के साथ ऐसे बुन दीजे और यह 16 फंदे भी इसी कलर से बुल लेंगे यह देखें यह देखें दाश तक बना लिया और यहाँ से देखें पूरी रोग हम उल्टा बनाते हुए जाएंगे देखें इस तरह से यह कम्प्लीट हो गई यह देखें इधर से मैंने यह रोग कम्प्लीट कर ली और देखें इसके आगे की कली अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप उससे भी बना सकते हैं दो कलर से बना सकते हैं और मैं इसको यहाँ से देखें अब एक फंदा उतारूंगी बुल को अ 10, 11, 12, 13, 14, 15 और 16 ये देखिए 16 फंदे मैंने बना लिए ये रेड से अब यहां से हम बाइट कलर लगाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे चवदे फंदे बने, दो बिना बने छोड़ दिए बुल को इधर किया और देखिए इस तरह से या जाएगे दूसरी कलिए आप देखिए, इसको हम बना के ऐसे ही कंप्लीट करेंगे, यह बहुती इजी है, बहुती सिंपल है